सीरीज़ कॉम्बिनेशन हमने देखा, सीरीज़ कॉम्बिनेशन में हमने ये देखा कि वोल्टेज जो है वो डिफरेंट हो सकता है और वो सेम भी हो सकता है। सेम कब होता है? जब रेजिस्टेंसेस सेम हो जाते हैं तो उनका इक्वल बराबर बराबर बढ़ता है। तो इसी इवेंट को मैं आपको थोड़ा समझाने की कोशिश करता हूँ। कभी कभी क्या होता है, इजी क्वेश्चंस की बात होती है, जैसे यहाँ पर मान लीजिए दो सीरीज़ में रेजिस्टेंस होते हैं तो बहुत आसानी से इनके बीच में जो वोल्टेज शेयरिंग को हम लोग निकाल सकते हैं। अगर मान लीजिए दो दो वाला आसान है इसलिए मैं दो वाला बता रहा हूँ, तीन वाला भी हो जाएगा, चार वाला, पाँच वाला, दस वाला, कोई भी कर सकते हो आप। जैसे मान लीजिए ये रेजिस्टेंस R1 है, ये रेजिस्टेंस R2 है, मैंने सोर्स वोल्टेज V दिया। अब हमें क्या पता है कि हमें जो करंट है वो दोनों में सेम जाएगा सीरीज़ में होने की वजह से, तो दोनों में सीरीज़ होने की वजह से करंट सेम जाएगा। तो अगर मैं यहाँ पर वोल्ट मीटर लगा के चेक करूँ कि इसके अक्रॉस वोल्टेज कितना है, तो लेट से मैंने वो वो है V1 और इसी वोल्टेज को हम लोग एनालाइज करना चाहते हैं। सब बच्चे कनेक्टेड है, किसी को सबको आवाज़ आ रही, सबको स्क्रीन दिख रही, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है?
यस सर दिख रही है।
शाबाश, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है।
नो सर कोई प्रॉब्लम नहीं।
तो हमारा जो नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पर, मैं यहाँ पे आपको यही बताना चाहता था कि V equals to I R हमारा ओम्स लॉ यहाँ पे अभी भी लगेगा। तो V1 की बात करूँगा तो मेरा I into R one हो जाएगा और V2 की बात करूँगा तो I into R two हो जाएगा। आपको पता है it is not a big deal कि अगर आपको करंट पता है तो करंट को रेजिस्टेंस से मल्टीप्लाई करो, किसी भी कोने में कहीं पे भी लिखा हो सब जगह वैलिड है ओम्स लॉ। हर टेम्परेचर पे, गिवन टेम्परेचर अगर अपन बात करें तो हर जगह पे वो वैलिड है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। अब बच्चे सोचेंगे सर इसको बताई क्यों रहे हो जब ये हमको पहले ही पता है, तो करंट इंटू रेजिस्टेंस कर दो। मुद्दा इसमें यह है कि अगर आपको करंट नहीं पता हो तब भी आप निकाल सकते हो, क्योंकि जब आप वोल्टेज का रेशियो लोगे तो आपको पता चलेगा कि वो रेजिस्टेंस के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। क्या आपको ये दिख रहा है और क्या आप इस चीज को डाइजेस्ट कर रहे हो? आपको ऐसा मतलब कंफर्टेबल लग रहा है ना? हाँ सर यही तो होना चाहिए, दोनों प्रोपोर्शनल होने चाहिए, प्रोपोर्शनल लग भी रहे हैं। कोई प्रॉब्लम है सीरीज में?
Yes sir.
सीरीज की बात करो, अब प्रोपोर्शनल पता है। और अब आपको यहाँ पर साइड में अगर थोड़ी सी मैथमेटिक्स में बता दूँ कि V1 और V2 का सम जो है ओरिजिनली V के बराबर था। आपको देख के फिर सरप्राइज होगा कि वहीं हम घूम फिर के आ गए कि वैल्यू टोटल पता है, रेशियो पता है, तो टोटल डिवाइडेड बाय इंडिविजुअल जो रेशियो है, और किसका चाहिए V1 चाहिए तो R1 से मल्टीप्लाई करो, इसी तरह V2 चाहिए तो V2 upon R1 plus R2 से टोटल रेशियो से डिवाइड करो और इनटू V2 वाला हिस्सा R2 से मल्टीप्लाई करो। क्या इस बात को आप डाइजेस्ट कर पा रहे हो? क्या ये दोनों आंसर आपको अजीब लग रहे हैं? एक मिनट इसको साइलेंट करते हैं, कोई मैसेज आ रहे हैं। ओके, हम्म, कैसे करेंगे? ऐसे दबा देते हैं साले को, हो गया, ठीक है। ये तो बचपन में जब आप नाइन टेंथ में आपने ये करंट इलेक्ट्रिसिटी देखा था तब आपको ये चीज थोड़ा सा फॉर्मूला की तरह बताया गया। मैं इसको फॉर्मूला नहीं मानता, मुझे तो रेशियो डायरेक्ट पता चल रहा है।
रेशो है, ratio R one is to R two का है, टोटल वैल्यू पता है तो इंडिविजुअल डिवाइड कर लूँगा, इसमें कोई बड़ी बात नहीं। हालाँकि जो ये आंसर आया है इसको भी अगर आप देखोगे तो total voltage upon total resistance total current है इनटू are है। तो सभी शब्दों में कैसे भी बात करो एक ही बात है। आप अगर आपको रेशो पसंद आता तो आप रेशो से समझ सकते हो, और अगर आपको V is to I R जल्दी से निकाल सकते हो करंट और उसको मल्टीप्लाई कर सकते हो रेजिस्टेंस के साथ, तो वो भी कर सकते हो। बस ये आपको बस वापस मोशन में लाने की कोशिश की जा रही है कि बचपन में जहाँ आप छोड़ के आए थे टेंथ क्लास में, वही चीज हम लोग फिर से यूज कर रहे हैं। I hope आप कॉपी कर लिए।
Yes sir.
Yes sir.
तो ओके, अब ये बेसिक चीज थी। इसी तरह मान लीजिए तीन रेजिस्टेंस होते, अगर आप इसे कॉपी कर लियो तो मैं इसी में एडिट कर देता हूँ। Are to are three होता, we to we three होता। तो बेसिक फंडा आप समझ ही चुके हैं कि V one is to V two is to V three जो होता है वो R one is to R two plus is to R three resistance के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। सही है कि नहीं? क्योंकि आई तो सब में सेम है। तो अगर आपको V1 चाहिए तो total voltage divided by total ratio R1 plus R2 plus R3 into V1 का कौन है? V1 का हिस्सा है R1। समझे क्या? तीन होंगे तब भी कोई बड़ी बात नहीं है, परंतु ये जो मैं बता रहा हूँ वो तीन चार पांच सोल्व करने के लिए नहीं, कभी-कभी आपको डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाते हैं, कहीं-कहीं मैं ये यूज कर लेता हूँ रेशियो, तो बच्चे डर नहीं जाएं, इसलिए मैंने बता दिया आपको। चार होंगे तब भी हो जाएगा यार, सेम चीज है। बट ये दो और तीन में थोड़ा सुंदर दिखता है, ये रेशियो प्रोपोर्शन आपने सुना हुआ है, इसलिए मैं आपको दिखा के यूज कर रहा हूँ और ये बात प्रूव कर रहा हूँ कि वो चीज जो बचपन में इतनी छोटी सी पड़ी थी रेशियो प्रोपोर्शन के नाम पे, वो हमारे काम की चीज है। Anybody have any doubt about this thing? You do not need to write it again, okay? So, uh, here मैं अगला जो चीज है पैरेलल कॉम्बिनेशन आपको इंट्रो करा देता हूँ। सीरीज कॉम्बिनेशन आपने देखा, पैरेलल कॉम्बिनेशन में क्या होते हैं, दोनों रेजिस्टेंस या तीनों रेजिस्टेंस जो है उनके एंड्स जो है आपस में इस तरह से कनेक्टेड होते हैं। Both the ends are connected like that, ठीक है। और ये फिर जो है, भले ही ये सोर्स किसी वोल्टेज से जुड़े नहीं जुड़े, पैरेलल कॉम्बिनेशन है। ये R1 है, ये R2 है और ये R3 है, ये तीनों पैरेलल में है और ये जो कॉम्बिनेशन है वो, आ, पैरेलल कॉम्बिनेशन है। बट इसको स्टडी करने के लिए हम लोग एक बैटरी यहाँ पर लगा देते हैं। ज़रूरी नहीं है कि सवालों में ऐसी बैटरी आपको दिखे। ज़रूरी नहीं है कि ऐसी बैटरी आपको सवालों में दिखे। मैं तो बस आपको यही समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि बैटरी हम एनालाइज करने के लिए जोड़ते हैं। और हम क्या चाहते हैं, ये तीन तीन रेजिस्टेंस जो हमें लगाने पड़ रहे हैं, उनको हमें लगाने की आवश्यकता ना पड़े। और हम एक ही रेजिस्टेंस से वो सारा काम कर लें जो ये तीनों मिल के कर रहे हैं। तो मान लीजिए, मान क्या लीजिए, यहाँ पर एक बैटरी फिर से लगा देता हूँ। सेम बैटरी लगानी पड़ेगी ताकि सेम यूँ अपन बैटरी की तरफ़ से कोई एरर नहीं है। मान लीजिए इधर से कुछ करंट है, आई डेवलप हो रहा है, तो that should be developing from it to, और ये जो आर आएगा इसे आर इफ़ेक्टिव या आर इक्विवेलेंट. पिछली बार मैंने इफ़ेक्टिव लिखा था कि इक्विवेलेंट लिखा था?
इक्विवेलेंट।
लीजिए, तो मैं आज भी इक्विवेलेंट लिख देता हूँ, कोई फ़र्क कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इक्विवेलेंट का मतलब वो तीनों ने जो काम किया ये अकेला वही काम कर दे। सबसे बेसिक चीज़ जो पैरेलल कॉम्बिनेशन की होगी, आप यहाँ देख पा रहे हो कि तीनों तीनों किसी एक रेजिस्टेंस को देखोगे तो उसका एक हेड बैटरी से कनेक्टेड है और दूसरा टेल भी बैटरी से कनेक्टेड है। हालाँकि हेड और टेल बोलना सही शब्द नहीं है, पर एक एंड बैटरी से कनेक्टेड, दूसरा भी एंड, ये भी बैटरी से कनेक्टेड है, ये भी बैटरी से कनेक्टेड, सब कोई डायरेक्ट बैटरी से कनेक्टेड है तो सबको सेम वोल्टेज मिलता है। अगर बैटरी नहीं होती तब भी मिलता, समझे? बैटरी तो समझाने के लिए मैं बोल रहा हूँ। तो सबसे बेसिक चीज़ इसमें यही होती है कि all the resistances have same potential difference, potential difference across them. ध्यान दीजिए, करंट तो मैंने लिखा था इन देम और यहाँ मैं लिख रहा हूँ अक्रॉस, मतलब पोटेंशियल डिफरेंस दो एंड पे नापा जाता है और करंट एक वायर में नापा जाता है। ठीक है, तो छोटी छोटी सी चीजें हैं तो वो आपको दिमाग में रखेंगे तो आपको बड़ा फायदा होगा। ठीक है, तो अब मैं कॉम्बिनेशन आपको समझाने की कोशिश करता हूँ कैसे क्या काम हुआ। ओके, तो फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल यहाँ पर मेरा मान लीजिए इस इसमें मेरा करंट गया R1 में I1 यहाँ गया, मान लीजिए यहाँ पर मेरा करंट गया I2 गया, और यहाँ मान लेते हैं I3 यहाँ पर करंट मेरा गया, और यहाँ पर मेरा टोटल करंट I है। तो यहाँ पर आसानी से आप समझ सकते हो ये I है, तो ये I तीन हिस्सों में बटा I3, I2, I1, और वापस ये यहाँ पर आके I3, I2, I1 वापस जोड़ के ये वापस I3 I के बराबर हो गया। तो सबसे पहली चीज तो हम यही समझ पाए कि यार एक बात तो तय है कि इधर से I जो है KCL Kirchhoff current law से अगर मैं देखूँ I1 plus I2 plus I3 है। ठीक है, ये नहीं हुआ साइलेंट, म्यूजिक साइलेंट हुआ, रिंगटोन is turn off. ठीक है।
ओके, अगर अगला मैसेज आएगा तो व्हाट्सएप भी बंद कर देंगे इधर से। तो I equals to I one plus I two plus I three है, ठीक है। तो टोटल करंट जो है आई के बराबर है। अब इंडिविजुअल की बात करें तो मैंने ये, ये तीनों करंट मुझे पता चल गए। अब मेरे को ये भी पता है कि तीनों के अक्रॉस वोल्टेज सेम है। अभी जो मैंने सेटअप आपके सामने लिख रखा है उसमें अगर मैं आर थ्री के अक्रॉस वोल्टेज देखूँगा तो वो भी ई है, आर टू के अक्रॉस देखूँगा तो वो भी ई है, और आर वन के अक्रॉस देखूँगा तो वो भी ई है। तो सबके अक्रॉस जो वोल्टेज है सेम है। अच्छी बात है, सेम है। तो मैं ओम्स लॉ याद कर लेता हूँ। ओम लॉ क्या था? V equals to I R. Now this is the time, ठीक है, ये लीजिए। तो ओम्स लॉ के हिसाब से V equals to I R था, साइड में V equals to I R लिख देता हूँ और याद दिला देता हूँ आई बराबर V by are होता है, ठीक है ना। V voltage हम बोलते हैं बट रियल में वो पोटेंशियल डिफरेंस होता है, वोल्टेज उसकी यूनिट होती है, ठीक है। तो ओके, तो यहाँ पर अगर मैं V equals to I R है, I equals to V by R है, तो मैं I one की वैल्यू निकालना चाहूँगा। तो I one में क्या होगा, E मेरा वोल्टेज है, EMF वाला सिंबल से E लिखा, I hope that is fine कि E लिखो कि V लिखो क्या फर्क पड़ता है। I to जो आर टू में जो करंट जा रहा है वो भी उसके अक्रॉस भी जो वोल्टेज है वो E है और रेजिस्टेंस उसका आर टू है। तीसरा जो है वो भी E है और उसका रेजिस्टेंस जो है आर थ्री है। तो ये मेरा टोटल करंट आ गया। और मैं क्या चाहता हूं, ये अकेला आर इक्विवेलेंट सेम काम करे, तो यहाँ से मैं equals to I equals to V by R Ohm's law यहाँ पर यूज कर लेता हूँ। ऐसे डॉटेड लाइन बना देता हूँ कि हमारा जो है दोनों में गैप है, दोनों जो इंफॉर्मेशन है सेम नहीं है। तो यहाँ से मैं आई निकालूँगा तो वो आ जाएगा ई बाई are की जगह आर इक्विवेलेंट. और हम क्या चाहते हैं कि ये दोनों करंट सेम हो, क्योंकि यही तो इक्विवेलेंस होगा। इक्विवेलेंस का मतलब क्या है, दोनों का बिहेवियर सेम हो। तो दोनों का बिहेवियर सेम हो तो आपको यहाँ समझ में आ रहा है E by one upon R one plus one upon R two plus one upon R three is equals to E into one by R equivalent, ठीक है। तो यहाँ से ई से ई उड़ जाएगा, तो पैरेलल कॉम्बिनेशन का बेसिक फॉर्मूला बनता है जो कि बचपन में भी आपने देखा था। One upon R equivalent is one upon R one plus one upon R two plus one upon R three, ठीक है। वोल्टेज सेम होता है, करंट मे बी डिफरेंट या फिर मे बी सेम बोलना चाहिए। जनरली तो डिफरेंट होता है बट एक केस ऐसा आता है जिसमें वो सेम आ जाता है। You can guess कब सेम आएगा बच्चों करंट तीनों में। न्यूमरेटर तो तीनों का सेम है ही करंटों का, ये देखो ये करंट, ये करंट, ये करंट, न्यूमरेटर तो सेम है। मैं बोल रहा हूँ डिनोमिनेटर ये टोटल तीनों इंडिविजुअली बराबर हो सकते हैं कब, जब R one, R two, R three तीनों सेम हो। और ऐसा रोज थोड़ी होता है, ये तो स्पेसिफिक स्पेशल केस है। तो मैं बोलूँगा कि जो करंट है वोल्टेज सेम होता है, ये हंड्रेड परसेंट श्योर है। करंट सेम भी हो सकता है, डिफरेंट भी हो सकता है। ये स्टेटमेंट वाले सवालों में काम आता है बच्चों, ध्यान रखना। तो मैं वापस स्क्रॉल कर देता हूँ। आप कनेक्टेड हैं कि नहीं है, ज़िंदा है कि नहीं है, बता दीजिए सब।
यस सर है।
Yes sir.
Yes sir.
बधाइयां आप सबको। और ये आपका स्क्रीन है, ठीक है, कॉपी कीजिए। एकदम बेसिक सी चीजें हैं, बट बात कंप्लीट होनी चाहिए। I got a message which is <clears throat> serious. Um, serious नहीं है, बस क्लास में हूँ मैं। <laughs> I am back into my classroom. I am taking the class from the classroom.
Sir सुबह भी
इससे पहले मैं केबिन से लेता था, तो क्लासरूम में थोड़ा <clears throat> classroom effect है।
वही तो सर सुबह भी तो थी क्लास में तो।
सुबह मैं वहां था केबिन में। चलिए ठीक है,
Okay sir.
हाँ जी, प्लीज वेरीफाई कि आपने यहाँ तक लिख लिया है।
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir, complete.
चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ऑब्वियसली वही मैं सिनारियोज यहाँ कवर करूँगा। एक तो मैं पॉइंट लिख दूँगा कि the current in resistances may और may not be same, मतलब कोई जरूरी नहीं है। You can not say hundred percent same होगा, you can not say hundred percent unequal होगा, है ना। तो कभी-कभी सेम भी हो जाता है और जनरली अनइक्वल होता है, रेजिस्टेंस सेम हो जाएँगे तो। तो अब फिर इसमें ये एक और चीज है कि इफ, वही वाली बातें जो हमने सीरीज में देखी थी, if there are N resistances, कोई दिक्कत नहीं, तो उस केस में वन अपॉन आर इक्विवेलेंट हो जाएगा Sigma one upon R I I बराबर वन से लेके एन तक सबको one upon R one upon R one upon R one R two R three ऐसे करके जोड़ते जाओ और आपको answer one upon R equivalent मिलेगा बच्चों। आर इक्विवेलेंट नहीं मिलेगा। वन अपॉन आर करेंगे तो वो उसका इनवर्स कर, उसका उल्टा ले लोगे तो आपको आर इक्विवेलेंट मिल जाएगा। छोटी सी बात है नो बिग डील तीसरा पॉइंट वैसे ही लेंगे है सेम वैल्यू अगर सबका वैल्यू सेम होगा तो आर इक्विवेलेंट क्या बनेगा? One upon R one upon let say value R naught ठीक है? तो in this case R equivalent क्या बनेगा? इसको सिंबल से बताना पड़ेगा। तो वन अपॉन आर इक्विवेलेंट बनेगा बच्चों। One upon R one upon R one upon R N times जुड़ेगा। तो एन अपॉन आर नॉट बनेगा। This means R equivalent जो है R upon R naught upon N आएगा। पिछली बार एन आर नॉट आया था सीरीज़ में, याद है? छोटा सा, एकदम छोटा सा ऑब्जर्वेशन है, हमारा काम का ऑब्जर्वेशन है।
Yes. Yes sir.
यही मैंने कल क्लास एंड करी थी और यहाँ मैंने बोला था this is the case this is the special case when all the resistances are same तो पैरेलल में होने की वजह से वोल्टेज तो सेम होता ही है। इस बार करंट भी सेम होगा। ठीक है? तो that's why the current is same और आपको मतलब ये मतलब सिंपल सी बात मैं बोल रहा हूँ, अगर दो रेजिस्टेंसेस पैरेलल में कनेक्टेड हैं are not are not तो आपका दोनों का इक्विवेलेंट कितना हो जाएगा? R naught by two simple R naught by N समझे क्या? इससे स्पीड बढ़ जाती है इस छोटे से ऑब्जर्वेशन की वजह से। समझे क्या?
Yes sir.
ठीक है। ओके तो तीनों पॉइंट जो है उसी तरह से कवर हो चुके हैं। एक एग्जांपल कर लेते हैं। थोड़ा सा एक छोटा सा मेरे को आपको फॉर्मूला बचपन वाला और याद दिलाना है तो वो मैं आ, आपको याद दिलाने की कोशिश करता हूँ। और मैं उसे हाईलाइट भी कर लूँगा क्योंकि मेरे को भी काम आता है। रेडी
Yes sir.
अभी देखिए टू रेजिस्टेंसेस की बात करें, मान लीजिए टू रेजिस्टेंसेस हैं R1 और R2।
तो अगर मैं टू रेजिस्टेंसेस की बात करूँगा तो इसका आर इक्विवेलेंट अगर मुझे निकालना है ए और बी पॉइंट ये है, कोई पॉइंट फिक्स होता है कि किस एंड के अबाउट आपको चाहिए सर तो मैं मान लीजिए ए और बी के पॉइंट के अबाउट पूछ रहा हूँ तो आर इक्विवेलेंट जो मैं यहाँ पर निकालूँगा, वो आएगा one upon R one plus one upon R two I hope that is fine LCM लगूँगा, लूँगा तो आंसर एलसीएम आएगा आर वन आर टू और इसमें ऐड होगा R one plus R two ठीक है तो आर इक्विवेलेंट जो बनेगा, केवल टू रेजिस्टेंस जब जोड़ते हैं, तब स्पेशली ये चीज़ बताई जाती है R one R two upon R one plus R two इससे क्या होता है कभी कभी सवाल जो है टू के कॉम्बिनेशन वाले जो बेसिक चीज़ें हैं, वो जल्दी सोल्व हो जाती है। ठीक है? ये पुराना बचपन वाला फॉर्मूला है, आपको पता भी है ये चीज़ें, टू चीज़ों, टू रेजिस्टेंसेस को जो सोल्व करते हैं तो इस तरह से। अब इसका क्या फ़ायदा है? इसका ये फ़ायदा है बच्चों कि अगर आपको यहाँ से करंट निकालना है डायरेक्ट, लेट से आपको आई नोट निकालना है और आपको ये जो बैटरी का कुछ ईएमएफ पता है, फॉर एग्जांपल 10 वोल्ट, तो आपका आई नोट डायरेक्ट आप I naught divided by R equivalent करिए, आपको टोटल करंट डायरेक्ट मिल जाएगा और वही चीज़ इन दोनों में बटेगी। ठीक है, अब जानबूझ के टेन को थोड़ा सिंबल में नहीं लेता हूँ, सिंबल में लिख देता हूँ ताकि आपको थोड़ा सिंबल्स की आदत पड़ेगा। हाँ भाई ठीक है, सिंबल्स आर आल्सो फाइन. ऊपर वाले में करंट I one मान लेता हूँ, नीचे वाले में करंट आई टू मान लेता हूँ, I two R two, I one R one. अब यहाँ पर बात ये आती है कि ये तो मैंने निकाल लिया सर, चलो टोटल आर इक्विवेलेंट, आप यही चीज़ इधर से भी निकाल सकते हो बच्चों। इंडिविजुअली अगर आपको आई टू चाहिए, इंडिविजुअली अगर आपको आई टू चाहिए तो आपको आई टू यहाँ से डायरेक्ट मिल जाएगा ई बाई आर टू, क्योंकि उसके अक्रॉस वोल्टेज कितना है ई, और उसका रेजिस्टेंस आर टू का रेजिस्टेंस कितना है R two, that is simple. और अगर आपको आई वन चाहिए तो ई बाई आर वन, एकदम सिंपल सा, बस बच्चों को मतलब पता नहीं होता कि ऐसे भी कर सकते। इसका वोल्टेज आपको ई और आर टू, ई और आर वन दोनों निकाल लिए, और अगर टोटल ये है तो ये इसके बराबर भी होगा। ऐसा करते हैं, उसको नीचे रख देते हैं ऐसा इनके सामने, ये इसके बराबर भी होगा, इवन you मतलब आई नॉट जो है I one plus I two के बराबर भी होगा हंड्रेड परसेंट। ठीक है, तो ये सारी चीजें यहाँ पर वैलिड हैं। ठीक है, छोटी छोटी सी चीजें हैं, बट वापस रिमाइंड ही करा रहा हूँ, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। अगर किसी को कोई छोटी सी बात भी अजीब लग रही हो तो पूछ ले भाई।
चलिए तो रेशो के बारे में बात करते हैं कि करंट का रेशो कैसा होता है। तो करंट का रेशो आपको दोनों के इंडिविजुअल करंट पता है। तो या तो आप इस तरह से सॉल्व कर सकते हो या फिर मैं दूसरा सिनारियो देता हूँ जब आपको करंट पता नहीं। अभी आपको करंट पता है तो आपको लग रहा होगा हाँ कोई मतलब ठीक है। एक बार तो मैं आपको रेशो दे के दे देता हूँ कि I1 और I2 का अगर आप रेशो लेंगे तो E by are one तो E by are one होगा और E by are to और E से इस बार कट जाएगा तो ये R2 divided by R one के रेशो में आएगा। इसको और भी कई तरीकों से कर सकते हैं, ऐसे भी कर सकते हैं। I1 R1 I2 R2 दोनों पैरेलल में है ना? ये दोनों पैरेलल में है तो इन दोनों के टर्मिनल्स पे जो वोल्टेज आएगा I1 R1 ऊपर वाले का और I2 R2 नीचे वाले का दोनों का बराबर आएगा। तो I1 R1 is to I2 R2 ऐसे भी बोलते हैं I1 R1 is to I2 R2 तो ये देखिए I1 I2 का I1 divided by I2 का रेशियो आ गया R2 divided by R1 same ही है, कैसे भी समझो बट are के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है तो छोटी सी बात है। और ऐसा भी बता सकता हूँ मैं लिख ही देता हूँ। I one R one should be equal to I two R two as they are in parallel combination तो I one I to का जो रेशियो आएगा वो R one divided by R two आएगा। Sorry R two divided by R two divided by R one आएगा। मतलब करंट जो होता है पैरेलल कॉम्बिनेशन में जो करंट होता है, वो उनके रेजिस्टेंसेस के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है, क्योंकि सोर्स जो है दोनों को सेम मिल रहा है। <laughs> सोर्स दोनों में सेम है, जिसका रेजिस्टेंस ज़्यादा होगा, उसका करंट कम होगा। जिसका रेजिस्टेंस कम होगा, उसका करंट ज़्यादा होगा। ऑब्वियस बात है, देखने से भी लग रही है तो ये दोनों ही तरीकों से ये चीज़ प्रूव होती है, ये चीज़ आप ध्यान में रखें। अब मैं आपको सिनारियो बता देता हूँ कि why I am I telling you this this is because sometime आपको इस तरह से पैरेलल कॉम्बिनेशन तो दे दिया जाएगा। ओके रेशियो पता है I one R okay sorry मैं पूरी बात नहीं बताया। I one I to का रेशियो पता है I one I to का टोटल सम पता है इंडिविजुअल वैल्यू निकाल लोगे क्या?
Yes sir.
हाँ ये लिखी हुई है, मैं फिर से नहीं लिख रहा। ठीक है। इंडिविजुअल वैल्यू क्या आएगी? Total current divided by I one plus I two into sorry total current divided by R one plus R two into R one right और not
Yes sir.
Yes sir.
अब टोटल करंट निकालोगे तो ई बाई are equivalent से निकालोगे तो अपने आप वो चीज़ सेट होगी, आप निश्चिंत रहे। ठीक है, मैं बताऊँगा, आप वेरीफाई कर लेना कि अरे ये सही भी बोल रहे हैं। जैसे इंडिविजुअल करंट की बात करेंगे तो चलिए यहाँ पे इंडिविजुअल करंट भी बता देता हूँ, यहाँ पर जगह है।
तो यहाँ मैं बोल देता हूँ individual current is total current divided by ratio ratio कितना है? R1 और R2 total ratio total current divided by total ratio into I1 चाहिए तो इंटू R2 अब आप सोच रहे हो सर ये दोनों तो एक जैसे नहीं दिख रहे। ये दोनों, क्या ये फॉर्मूला और ये फॉर्मूला एक जैसा दिख रहा है क्या? नहीं। क्यों? क्योंकि द फ़र्स्ट वन ये जो है बैटरी के वोल्टेज से करंट निकालने का फॉर्मूला है और ये टोटल करंट से करंट निकालने का फॉर्मूला है। बट अगर आप चाहो तो इसको यहाँ पर डाल सकते हो आई नॉट को, और आर इक्वलेंट यहाँ से इसमें आर इक्वलेंट डाल सकते हो। आपका आंसर वही आ जाएगा, आएगा हंड्रेड परसेंट श्योर है, ठीक है? इसको वेरीफाई करना खुद से, अगर वेरीफाई नहीं होता है तो मुझे बताओ, ठीक है? मैसेज करो, okay? And I am now now I am telling you कि वाई एम आई हम लोग ये चीज़ क्यों देखे, रेशियो क्यों देख रहे हैं, क्या फ़ायदा है? इसका फ़ायदा ये है कि जनरली आपको ये बैटरी दिख जाएगी, बट स्पेशल केसेस में क्या होता है, करंट जो है इस तरह से ये बोल दिया जाता है ट्वेंटी ओम, ये हो जाता है थर्टी ओम, और ये बोल देता है करंट यहाँ से टेन एम्पियर जा रहा है, तो बताओ इंडिविजुअल करंट I one बताओ ऐसे। तो इसमें देखो, इसमें क्या प्रॉब्लम आ जाती है कि इसमें सोर्स की बैटरी नहीं है, बैटरी डायरेक्ट नहीं दिख रही आपको, ये पता नहीं कहाँ से काट के लाए सीन, उसमें से केवल टेन एम्पियर आपको बता दिया गया। अब इसमें अगर आप ये ढूंढ, ये लगाने की कोशिश करोगे तो नहीं लगेगा। क्यों? क्योंकि वो बैटरी वाला फ़ोटो का फॉर्मूला है, है कि नहीं? सिंपल सी चीज़ है। तो मतलब समझे मेरी बात, वही है कि जहाँ काम आए सुई का करी है तलवारी। सुई का काम है आपको कपड़े सिलना है, आप बोल रहे हो अल्लाह मम्मी मम्मी तलवार लेके आ जाऊँ, <laughs> तलवार से कपड़े नहीं सिले जाएँगे, राइट, है ना? तो आपको सही हथियार ढूंढना पड़ेगा कि सही हथियार कौन सा है। कुलाड़ी से सिल देंगे, ठीक है। तो दिस इज़ द थिंग कि now at this point what we need to do is we have to take a ratio like that, ठीक है। तो रेशियो से काम चलाएँगे, टोटल करंट पता है, तो मैं बोलूँगा sir I one divided by I two will be R two divided by R one का रेशियो। आर टू जो है ये आई वन ये है तो आर टू इसका नाम है, है ना, थर्टी बाई ट्वेंटी, रेशियो आ गया three by two. And KCL Kirchhoff current law से हमें पता है कि ये मेरा I one ये मेरा आई टू, तो आई इसको मैं आई नॉट बोल देता हूँ, तो I one plus I two दोनों मिला के टेन एम्पियर होगा। ये केसीएल से आया, ये चीज तो जानते हो ना आप, केसीएल हमने पहले कवर कर रखा है, कैपेसिटेंस में भी हमने देख लिया था कि केसीएल क्या होता है। एकदम सिंपल सी चीज है, किसी जंक्शन पे जितना करंट आ रहा है उतना ही जाएगा, कोई एक्स्ट्रा करंट नहीं ऐड होगा, ऐसा ये सिंपल सा केसीएल है। रेशियो पता है, टोटल वैल्यू पता है, इंडिविजुअल वैल्यू पूछी है तो I one पूछा है तो क्या हो जाएगा, total value divided by ratio, total ratio three plus two. किसका रेशियो चाहिए, किसकी वैल्यू चाहिए, I one की क्या आई टू, I one की, तो I one का क्या रेशियो है थ्री। ध्यान रखना जोश जोश में I one का ट्वेंटी मत लिख देना, I one सामने वाले रेजिस्टेंस वाला हिस्सा आप किताब आता है, तो ये आ जाता है मान लीजिए सिक्स एम्पियर। इसी तरह आई टू पूछा होता तो कितना आता बच्चों,
फोर।
हम्म बिल्कुल सही।
No big deal, right?
Yes sir.
Hmm done. तो वही वाली बात हमने कर दी, रेशो बता दिया आपको, इंडिविजुअल जो है क्या बिहेवियर होगा ये बता दिया है, मल्टीपल कनेक्शंस बता दी, मतलब जो हमने सीरीज में देखे थे वही चीज हमने पैरेलल में कॉम्बिनेशन में यहाँ पर आपके सामने देख ली, कोई बड़ी बात है नहीं।
Yes sir.
और ये वाली बात भी मैंने आपको बता दी कि R one R two upon R one plus R two होगा। एक छोटी सी खास बात इसमें और होती है कि देखिए आपका जो आर इक्विवेलेंट आता है वो हमेशा ओरिजिनल रेजिस्टेंस से छोटा आता है। यहाँ पर एज ए नोट लिखा देता हूं, in parallel combination R equivalent is less than R1 and R equivalent is less than R2, और भी कोई होता ना सभी से छोटा होता, तो आर आई लिख देता हूं, आप समझ जाओगे। R equivalent is less than I, सारों से कम होता है, आई की वैल्यू कुछ भी हो, वन से एन तक कोई भी हो, सबसे छोटा आंसर आएगा हमेशा। आर इक्विवेलेंट क्या होगा, जितने भी हैं सबसे छोटा आएगा। और in series combination R equivalent जो होगा वो सबसे बड़ा आएगा। ओके, एन लिख देता हूं, आई मतलब पता चले तुम करंट समझ लो, पसंद नहीं आए तुमको। तो सब, तो सीरीज कॉम्बिनेशन में जो आपका आंसर आता है वो ओरिजिनल जिन वेक्टर्स, जिन सॉरी जिन रेजिस्टेंसेस को हमने जोड़ा है उनसे ज्यादा आता है। और पैरेलल कॉम्बिनेशन में जो हम कॉम्बिनेशन करते हैं उसके बाद जो आपका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस आता है वो जिनको जोड़ा है उनसे भी कम आता है हमेशा। ओके, ये तो सिंपल आपको समझ में आ रहा होगा कि वो डायरेक्टली जोड़ रहे हैं इसलिए बढ़ेगा, और ये वाला भी सिंपल ही समझ में आना चाहिए कि क्योंकि हम इनडायरेक्टली इनवर्स करके जोड़ रहे थे, जैसे जैसे डेटा अपन जोड़ते जाएंगे वो वन अपॉन आर बड़ा होता जाएगा। वन अपॉन आर बड़ा हो रहा है तो आर इक्विवेलेंट तो छोटा होगा ना फिर, समझे। सिंपल सी मैथ है, इतना ज्यादा दिमाग लगाने की आवश्यकता है नहीं। यहां तक कॉपी कर लीजिए और इसके बाद नेक्स्ट चीज हम देखते हैं।
कुछ मैसेज आया। ठीक है। Done
Yes sir.
let me change the ink colour. कुछ एग्जांपल्स कर लेते हैं। बहुत सिंपल और बहुत फ़ेमस एग्जांपल्स आपसे पूछ रहा हूँ। ये वाला तो ओरली बताना है आपको डायरेक्ट देख के बताना है कि इनका equivalent resistance between A to B क्या आएगा। ए पॉइंट ये है, इसको लिखना नहीं है मतलब आपको डायरेक्ट बताना है। ये मान लीजिए मेरा है are not ये भी है मेरा are not ये भी मेरा are not तो आर इक्विवेलेंट कितना आएगा between A to B special चीज़ बता रहा हूँ इसलिए three are not एकदम सिंपल ऑब्वियसली सर बट अगर इसी सवाल को मैं फिर से कॉपी कर लूँ और थोड़ा सा इसमें अलग से ड्रॉ कर लूँ मैं कि मैं इस पॉइंट को इस पॉइंट से शॉर्ट कर दूँ और इस पॉइंट को इस पॉइंट से जो शॉर्ट कर दूँ।
Three R
तो आर इक्विवेलेंट कितना आएगा बच्चों?
R naught by three.
Half three.
very well बहुत शाबाश।
R naught by three.
बिकॉज़ इन दिस केस जो है, हमने पहले कैपेसिटर्स में भी देखा था कि ये जो है पैरेलल हो चुके हैं, क्योंकि ये पॉइंट ए है तो ये पॉइंट बी सॉरी इसका नाम भी ए रख दिया क्या? इसको बी नाम देना है, ये B if this point is A then this point is also A, this point is B then this point is also B. Because अगर वो एक स्ट्रेट वायर से कनेक्टेड है, जब एक स्ट्रेट वायर मतलब नो रेजिस्टेंस जब रेजिस्टेंस नहीं है तो V बराबर I R होता है, आपको पता है। V बराबर I R यहाँ V का मतलब चेंज इन वोल्टेज होता है तो डेल्टा V बराबर I R लिख देता हूँ। अगर रेजिस्टेंस ज़ीरो है तो करंट कुछ भी हुआ तो वोल्टेज डिफरेंस कितना आएगा? ज़ीरो मतलब वोल्टेज डिफरेंस नहीं है मतलब सेम वोल्टेज है। तो अगर दो पॉइंट पे सेम वोल्टेज हो इक्वी पोटेंशियल इक्वी वोल्टेज हो तो उन पॉइंट्स को फिर अपन सेम ही मान लें, तब भी कोई दिक्कत नहीं होती। तो इसको अगर जब हम रीड्रॉ करते हैं तो हमको ये दिखता है कि ये जो रेजिस्टेंस पहला है, वो ए से बी के बीच में है।
और वो है आर नॉट. दूसरा वाला बी और ए के बीच में है, ये ए है, ये बी है। दूसरा जो है बी और ए के बीच में तो वो भी आर नॉट. तीसरा जो है ए और बी के बीच में तो वो भी आर नॉट. मतलब सिंपल सा कॉम्बिनेशन है, थोड़ा सा मतलब जितना जल्दी आपने आंसर दे दिया उतनी जल्दी मुझे उम्मीद थी। तो तीनों पैरेलल में दिख जाने चाहिए आपको और उन तीनों का आंसर आ जाने चाहिए आर नॉट बाई थ्री। ठीक है, no big deal. I hope मतलब इसमें कोई खास चीज आपको महसूस नहीं हुई होगी।